मुख्यमंत्री नितीश कुमार बक्तियारपूर में अपने आवास के पीछे स्थित प्राचियन काली मंदिर के नमनिर्मित भवन के उद्घातन कारकर में पहुँचे मुख्यमंत्री नितीश कुमार के बक्तियारपूर स्थित घर के पास ही प्राचियन काली मंदिर है स्थानियों लोगों ने मुख्यमंत्री से कई बार प्राच्यन काली मंदिर के जिर्नोध्वार की मांग की थी उद्घाटन में उनके बड़े भाय सतीश कुमार और उनकी भावी भी शामिल हुई उनके बड़े भाई सतीश कुमार और भावी ने मंदीर में पूजा अर्चना कर हवन भीक किया मुख्य मंतरी का काफिला जब मंदीर पहुचा तब जनता उन्हें अपने बीच देखकर जंदा बात के नारे लगाने लगी वही कुछ लोगों ने अपनी समस्याओं को लेकर आवाज लगानी शुरू कर दी पट्ना के डीम चंदर शेकर सिंग ततकाल हरकत में आया और उन्होंने जनता की समस्याओं को लेकर आवेदन लेना शुरू कर दिया हलकी बारिश के बीच भी जनता मुख्य मंतरी की एक जलक पाने के लिए बेच्चैन दिखे मुख्य मंतरी ने भी थोड़ी देर रुप कर जनता के समस्याओं सुनी जिसके बाद उन्होंने प्राचीन काली मंदिर के नय भवन का उधगाटन किया मंदिर में कारिकरम के दोरान उनके भाई भी साथ में मजूद रहे वैदिक मंतरी के साथ पाचीन काली मंदिर के नय भवन का उधगाटन किया गया मंदिर भवन के उधगाटन के बाद मुख्य मंतरी का काफिला पटना के लिए रवाना हो गया वहीं बक्तियारपुर में उनके बच्चपन के समय साथ रहे वैक्ती ने मुख्य मंत्री नितीश कुमार से दिल्ली बुलाने की बात की और उन्हें मिलने नहीं दिये जाने की शिकायत की जिस पर मुक्य मंतरी नितीश कुमार ने पतना डियम चंदर शेकर को आगे कर शिकायत करता कि समस्याओं को सुनने और समाधान करने के निर्देश दिये जो आखिकाय जागे कुमार शेता शें कुमार शेकरी काई गागे करता के लागे करता है कर दो भाओे करने करते हैं कर देचिर भाण जिन्दावार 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 झाल झाल